Hello guys, my name is Dr. Aman Setiya. I'm your medicine faculty at Allen next. तो आज मेरे साथ हैं मोहम्मद इश्तियाक आलम। तो इनकी जर्नी के बारे में थोड़ा सा हम सुनेंगे, समझेंगे कि कैसे इन्होंने पढ़ाई करी। तो कैसे हो आप, ये बताओ, कैसा लग रहा है अभी, कैसी फीलिंग आ रही है एग्ज़ाम निकालने के बाद?
सर एग्ज़ाम निकालने के बाद सर मेरे मेरे इतनी खुशी है ना कि मैं आपको बता नहीं सकता, मेरे पास कोई अल्फाज नहीं है कि मैंने जो एग्ज़ाम निकाला, मैं बयान नहीं कर सकता जितनी मुझे खुशी है अभी एग्ज़ाम निकालने के बाद।
कितने मार्क्स आए आपके?
मेरे सर इस FMGE के एग्ज़ाम में मेरे 201 नंबर आए।
तो 201 नंबर आए हैं। और ये कौन सा अटेम्प्ट था आपका?
मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट था सर।
फर्स्ट अटेम्प्ट में देखो, जैसे मैं हर बार बोलता हूँ, first attempt is golden attempt, तो इसमें आप फ्रेश होते हो। तो 201 नंबर, अ, कौन सी, कैसे आपने तैयारी करी थी, एक बार अपनी जर्नी के बारे में बताओ, कहाँ से एमबीबीएस किया था?
मैंने आ, मैंने मैं ग्रेजुएट हुआ था ओस स्टेट यूनिवर्सिटी किर्गिस्तान से सर। इसी साल मेरी ग्रेजुएशन कंप्लीट हुई है और पाँच जून को मैं मुझे सर्टिफिकेट वहाँ से ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट मिल गए थे और मैं सेवन जुलाई को मैं दिल्ली आया था सर।
ओके, तो दिल्ली से पढ़ाई करी थी फिर?
फिर मैं दिल्ली से ही पढ़ा था सर।
तो कोई कोचिंग लगाई थी दिल्ली में आपने?
नहीं सर, मैं कोचिंग तो नहीं लगाया था, मैंने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से ही पढ़ा था।
तो वहीं से तैयारी चालू करी थी। कब से तैयारी आपने स्टार्ट करी थी अपनी, means first year, second year, third year?
मैंने थर्ड ईयर से एक्चुअली मैंने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैंने सब्सक्रिप्शन ले रखा था और मैं थर्ड ईयर से ही पढ़ना स्टार्ट किया था और मैं मेरे सिलेबस फोर्थ ईयर कंप्लीट होते होते मैंने सारे उन्नीस सब्जेक्ट कंप्लीट कर लिए थे। और जब मैं फिफ्थ ईयर में गया तो टू टाइम्स मेरे रिवीजन, क्योंकि साल में दो मरतबा मैंने रिवीजन कर करता था। साथ में मैं क्वेश्चन बैंक वगैरह भी सारे बहुत सारे सॉल्व किए मैंने। जो जब मैं टॉपिक पढ़ता था उसके साथ साथ जो क्वेश्चन बैंक होते थे मैं वो लगाता था।
एक एक बच्चे यही गलती करते हैं कि थ्योरी पढ़ते हैं और क्वेश्चन सॉल्व नहीं करते, तो इसलिए पी वाई क्यू का काफ़ी बड़ा इंपॉर्टेंस है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तो आपको पाँच साल के सॉल्व करने ही करने चाहिए। अब मुझे ये बताइए कि एलन ने आपको किस तरीके से हेल्प किया, एक बार बताइए व्यूअर्स को कि आप, आपने क्या सी बॉट लिया था हमारा?
सर यस सर, मैंने सी बोट ही लिया था। जब मैं यहाँ जब मैं दिल्ली में आया तो उस वक्त मैंने सी एक आपका एलन जो है ना ऐप था वो मैं डाउनलोड किया था। तो एलन ऐप की तरफ से ही कॉल आया था मुझे कि सर आपने ऐप डाउनलोड किया है कि आप सर सी बोट ये कर लें। तो मैंने सी बोट परचेज सब्सक्रिप्शन करके मैंने सी बोट को जाकर मैंने एग्ज़ाम दिया था। तीन महीने एग्ज़ाम दिया जाकर सेंटर पे, क्योंकि वहाँ पे एडमिट कार्ड मिलते थे, मुझे सेंटर पे जाना था, सुबह सुबह उठना भी था और सेंटर पे जाके जो माहौल होते हैं ना एग्ज़ाम हॉल की तरह लग रहे थे। तो मैंने सी बोर्ड के एग्ज़ाम मैंने तीन दिए। और
तो सी बॉट का जो मेन पर्पस है कि जो आपको एग्ज़ाम से पहले जो एनजाइटी हो रही है वो एनजाइटी से फ्री कर देना। तो रियल एग्ज़ाम वाला जो आपको फील आपको सी बॉट के अंदर मिलता है, सेम आपको एडमिट कार्ड मिल रहा है। तो अगर आपने चार पांच सी बॉट अगर दे लिए हैं तो उससे जो मेन एग्ज़ाम में आपको जो डर होगा वो निकल जाएगा।
यस सर।
और जो गलतियां आपने सी बॉट में करनी है कर लो, वो मेन एग्ज़ाम में आप वो गलती नहीं कर पाओगे। तो आपने कितने सी बॉट दिए थे हमारे?
मैंने आपके सी बोर्ड सर तीन दिए थे और तीनों में मेरा सर फर्स्ट सी बोर्ड में मेरे दो सौ पच्चीस दो सौ बाईस नंबर थे मेरे पहले सी बोर्ड में।
और उनमें क्या क्या स्कोर रहा था आपका? फर्स्ट सी बॉट में 222 थे,
सेकंड सी बोर्ड में मेरे दो सौ छब्बीस नंबर थे मेरे और जो थर्ड वाले सी बोर्ड थे दो सौ सैंतीस नंबर थे टोटल।
226 नंबर थे, दो सैंतीस नंबर थे और रियल एग्जाम में 201 नंबर आए।
हाँ।
तो ऑलमोस्ट आप देख रहे हो ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। तो जिस बच्चे के मार्क्स सी बॉट में 200 प्लस आए थे उसके रियल एग्जाम में भी 200 प्लस आए हैं। तो जब आप सी बॉट दे रहे थे तो आपको रियल एग्जाम दे रहे थे, कुछ क्वेश्चन ऐसे थे जो सी बॉट के क्वेश्चन एग्जाम में है?
कुछ क्वेश्चन थे थे जो वो सी बोर्ड के थे, लेकिन जो आप लोगों ने जो टेस्ट एंड डिस्कशन जो हुए थे वो काफ़ी हेल्पफुल था, क्योंकि मेन जो होते हैं ना जैसे पी वाई क्यू करते हैं तो अगर पी वाई क्यू के एक्सप्लेनेशन होते हैं तो मैं मानता हूँ कि सर कि पी वाई क्यू एग्जैक्ट तो रिपीट नहीं होते, लेकिन जो पी वाई क्यू के जो एक्सप्लेनेशन होते हैं ना तो वो काफ़ी हेल्पफुल रहता है, क्योंकि अराउंड दी क्वेश्चन वहीं से आते हैं सर।
हम्म। क्योंकि टॉपिक्स क्वेश्चन रिपीट हो या ना हो, टॉपिक वो रिपीट होता ही होता है।
हाँ।
तो सी बॉट से आपको बहुत अच्छा लगा सी बॉट देकर?
यह सी बोर्ड देख के मुझे बहुत अच्छा लगा, क्योंकि सी बोर्ड के जो एक्सप्लेनेशन होते थे ना वो, क्योंकि बच्चे जाते हैं ना, जैसे मान लेते किसी भी प्लेटफॉर्म से अगर आओ ये टेस्ट जीटी दिए तो बाद में रिव्यू नहीं करते नहीं कर पाते हैं, क्यों कहते हैं कि चलो बाद में कर लेंगे।
हम्म।
और जब test test and discussion C board पे हो रहे थे तो मैं यूट्यूब सेशन पे देखकर मैंने काफ़ी चीज़ सीखा भी सी बोर्ड से, क्योंकि मैं रिव्यू नहीं कर पाता था, क्योंकि लगता था कि चलो बाद में कर लूँगा, लेकिन टेस्ट एंड डिस्कशन तो मैं देखता था तो मुझे काफ़ी हद तक हेल्प हेल्प मिला मुझे उसी बोर्ड से।
तो अब देखिए जो सी बॉट का मेन पर्पस है वो आपको रियल एग्ज़ाम में जो डर है उस डर को निकालना है। तो जब आपके जहन से वो डर निकल जाएगा तो फिर कोई भी एग्ज़ाम डिफ़िकल्ट नहीं होगा। थोड़ा सा आप ये बताओ कि कैसे जब आपने ये न्यूज़ अपने घर वालों को दी तो उनका कैसा रिएक्शन था, पेरेंट्स का ने कैसे रिएक्ट किया?
जब मैंने मैं खुद ही जब मुझे रिज़ल्ट का पता चला कि आज रिज़ल्ट हुआ तो मैं उस वक्त में दोपहर का वक्त था तो मैं मैं मुसलमान हूँ तो मैं नमाज़ पढ़ने गया था। जैसे मैं मस्जिद से निकला तो ज़ुल्फ़िकार भाई जो हैं उन्होंने मुझे बताया कि रिज़ल्ट रिज़ल्ट क्या आ गया क्या क्या आपने देखा रिज़ल्ट? मैंने कहा नहीं देखा। मैंने फिर मैंने उसी
पहले नमाज़ पढ़ी या पहले रिज़ल्ट देखा?
नहीं, पहले तो मैंने नमाज़ ही पढ़ा पढ़ा, उसके बाद जब नमाज़ पढ़ने के बाद ही मैंने रिज़ल्ट देखा तो हाँ, शायद दुआ कबूल हो गई।
तो आपकी शायद दुआ कबूल हो गई।
मेरे पेरेंट्स के भी दुआ कबूल हुई और मेरे रिलेटिव वगैरह जो मेरे क्लासमेट वगैरह थे उन लोगों ने भी बहुत सपोर्ट मुझे किया और ख़ास करके मेरे जो क्लासमेट सब थे ना वो अच्छे काफ़ी अच्छे स्टूडेंट सब हैं, लेकिन उन लोगों की किस्मत थोड़ी सी कम रहा तो उन लोगों के नहीं निकल पाए, तीन ही बच्चे नहीं निकाले हमारे क्लास के।
अच्छा, तीन लोग ही निकाल पाए थे।
लेकिन आ, लेकिन आ, हमारे क्लास में सेवन गर्ल्स थे जिसमें से एक गर्ल्स के हुए और जो सिक्स थे वो वो वन फोर्टी प्लस में ही सबके रहे, लेकिन मार्क्स अच्छे स्टूडेंट हैं वो सारे के सारे।
ओके। तो अभी आपका क्या प्लान है कि अब आगे क्या करना है, कैसे क्या सोचा है, पीजी के बारे में सोचा है, किस ब्रांच में पीजी करनी है?
हाँ। मुझे तो सर मेडिसिन ब्रांच में मुझे पीजी करने हैं।
मेडिसिन में पीजी करनी है।
जी।
और उसके बाद क्या करना है आगे?
फिर आगे भी यस सर डीएमई वगैरह करना।
आ, आगे फिर डीएम भी करना पड़ेगा, मेडिसिन में करनी है। तो तो थोड़ा अपना एक विजन को ब्रॉड करो कि बच्चे गलती करते हैं कि एफएमजी का पेपर क्लियर करके रुक जाते हैं, आगे का सोचते नहीं हैं। अब थोड़ा सा इनकी मैं अगर और पीछे की जर्नी बताऊं तो काफ़ी हसलर रहे हैं इश्तियाक, इन्होंने काफ़ी मेहनत करी है। दो हज़ार ग्यारह में आपने बताया था कि, तो पूरी एक बार जर्नी बताइए।
हाँ। मैंने 2011 में सीबीएसई बोर्ड से मैंने ये किया था। उससे पहले मैं एमयू से मैंने सिक्स क्लास से ही पढ़ा मैं अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से, और टेंथ भी मैंने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से किया, और मैं twelfth sir CBSE board से ही किया मैं, क्योंकि उसके बाद मैंने क्वालिफाई नहीं कर पाया।
जी।
सीबीएसई बोर्ड से मैंने ट्वेल्थ पास आउट किया 2011 में। फिर मैंने एक साल मैंने कोटा भी गया था एलन एलन के लिए। तो
अच्छा, आप भी एलन के स्टूडेंट रह चुके हैं।
हाँ, मैं एलन का स्टूडेंट रह चुका हूँ 2011 जब मैंने जब मैंने ट्वेल्थ पास किया ग्यारह में, तो मैंने एक साल के लिए कोटा ज्वाइन कोटा गया था और एलन में एक साल में प्रिपरेशन किया था मैं जाकर वहाँ। लेकिन मैंने काफ़ी फेलियर हुआ, मैंने सेवन अटैम्प्ट नीट यूजी दिया, लेकिन मैं मेरी किस्मत में नहीं था, मैं उस वक्त नहीं पास आउट हो गया मैं।
तो देखो 2011 से का जो सपना है वो अब जाके 2024 में पूरा हुआ है। जो 11 से देखा था तो एक आ, आ, समय लगता है, टाइम लगता है, कई बार चीज़ें आपके हाथ में नहीं होती हैं, जिस दिन जिसका वक्त आना होता है तभी आता है। तो अब देखो कि सात अटेम्प्ट इन्होंने अपने नीट यूजी में करे, उसके बाद ओश में एडमिशन लिया।
हाँ, उसके बाद मैंने ओस में एडमिशन 2017 में लिया और मैं तेईस में मेरा कोर्स कंप्लीट हुआ था और मुझे डिग्री मिली थी तेईस में।
तो अभी बिल्कुल अच्छा लग रहा है, रिलैक्स लग रहा है।
हाँ, अभी तो मैं टेंशन फ्री हूँ, क्योंकि जब मैं रिज़ल्ट देखा तो काफ़ी ये था, एंजाइटी हो रही थी कि पता नहीं क्या होगा नहीं होगा। खासकर रिकॉल सेशन चल रहे थे ना, तो उसमें भी बहुत एंजाइटी हो रही थी।
तो कहीं ना कहीं लेकिन जो मैंने फील किया, जब आप एग्ज़ाम देते हो तो आपको एक खुद को अपना रिजल्ट पता होता है।
हम्म, हम्म।
तो तुम्हें आइडिया था मैं मेरे मार्क्स इतने ही आएंगे रियल एग्ज़ाम में, या कुछ कम रह गए या ज़्यादा आ गए?
हाँ, मुझे इतना नहीं नहीं सर, मुझे आइडिया था कि मैं 200 प्लस कर करूँगा, और मेरे क्लासमेट भी ये भी यही बोलते थे कि यार तू टेंशन मत ले, तुमको 200 प्लस में ही मार्क्स आएंगे, जब तुम्हें जीटी में इतने सारे जीटी दिए हो तो हमेशा 200 प्लस में ही थे मार्क्स, तो मुझे आइडिया था कितने मार्क्स आएंगे मेरे।
हम्म। तो इश्तियाक से जो सीख मिलती है कि एक तो अपनी प्रिपरेशन को जल्दी स्टार्ट करो, जैसे इन्होंने अपना सेकंड थर्ड ईयर से ही प्रिपरेशन स्टार्ट कर दिया था एक ऑनलाइन ऐप लेकर, तो वो बहुत ज़रूरी है। उसके बाद जब आप जैसे दिल्ली आते हो तो काफ़ी प्रेशर होता है, तो उस टाइम पे आप उसको रिवाइज़ कर सकते हो। तो आपने जो अपनी प्रिपरेशन करी थी वो गौतम नगर में करी थी?
नहीं, मैंने गौतम नगर में प्रिपरेशन नहीं की थी, मैं जामिया मिल्लिया इस्लामिया है ना, वहाँ पर मैं मैं रह कर ही प्रिपरेशन किया था।
अच्छा, गौतम नगर में नहीं करी थी।
मेरा वहाँ पर घर है तो मैं वहाँ वहीं से प्रिपरेशन किया था।
तो आप जो आपके जूनियर्स हैं, जो साथ के दोस्त लोग हैं, जो कुछ मार्क्स से नहीं पास कर पाए एग्ज़ाम, उनको क्या सजेशन देना चाहोगे, किस सब्जेक्ट पे फोकस करना है और, और कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं क्या, क्योंकि सबसे अच्छा जो आपका गाइड होता है वो वही हो सकता है जिसने अभी एग्ज़ाम निकाला वो भी इतने अच्छे नंबर से।
सर मैं अपने जूनियर्स को या मेरे जो क्लासमेट जो बच्चे नहीं निकाल पाए हैं ना, तो मैं उसको यही बोलूँगा कि कि आप लोग जो पी वाई क्यू हैं उसके एक्सप्लेनेशन पढ़ें, अच्छे से पढ़ें और उसको है ना अपने नोट्स में ऐड करें। अगर कोई पॉइंट लगते हैं कि नोट्स में नहीं है तो उसको ऐड कर ले, और जब वो रिवीजन होगा ना तो वो खुद ब खुद आपको नज़र से गुजरेंगे ना तो आपको लगेगा कि हाँ ये चीज़ मुझे आता है।
हम्म। हम्म।
तो मैंने भी जब मैं अपने प्रिपरेशन प्रिपरेशन स्टार्ट किया था ना, तो मैं 2018 से लेकर 2023 तक के जितने भी पी वाई क्यू हैं, चाहे नीट यू नीट के हैं या एफ एम जी के हैं, चाहे एन आई सी टी के हैं, मैंने सारे मेंशन कर रखा था कि ये टॉपिक जब पी वाई टी थे तो किस ईयर में पूछे गए थे, मैंने उसको लिख लिखा था, वर्ड बाय वर्ड लिख लिया था कौन से जैन में हुआ पेपर, दिसंबर में हुआ पेपर, ये सारे चीज़ मैंने मेंशन कर रखा था।
हम्म। हम्म।
और जब मैं पी वाई क्यू के भी एक्सप्लेनेशन जब होते थे तो मैं उसको भी साइड बाई साइड, अगर उसमें नहीं लिखे होते तो मैं साइड बाई साइड लिख के लिख कर रख, रख, रखता था।
कौन से सब्जेक्ट तुम्हारे ऐसे थे कि जो स्ट्रांग थे जिसी जिसकी वजह से 200 के प्लस का स्कोर आया है?
मुझे मेरे सब्जेक्ट सब काफ़ी स्ट्रॉन्ग थे, मेडिसिन थे और यानी कि क्लिनिकल सब्जेक्ट स्ट्रॉन्ग थे। अब मैं अगर हकीकत पूछूँ तो मैं मेडिसिन की वजह से ही पास हुआ।
ठीक ठीक। तो मेनली अब देखो मेडिसिन से करीब 40 से 50 क्वेश्चन पेपर में आते हैं और जो एक काफ़ी बड़ा नंबर होता है कि कुछ बच्चे ये गलती करते हैं कि पेपर में मेडिसिन सर्जरी छोड़ देते हैं कि ये सबसे बड़ी गलती होती है मेरे हिसाब से कि क्योंकि दोनों सब्जेक्ट से आप देखोगे आ, आ, कम से कम नब्बे नंबर सौ नंबर का पेपर आ रहा है, तो उन दोनों को तो आप छोड़ के जा नहीं सकते हो। और आ, मेरा ये मानना है कोई भी सब्जेक्ट को आपको छोड़ के नहीं जाना है। अगर आप सोच रहे हो कि एक सब्जेक्ट छोड़ना है तो उसके कम से कम पी वाई क्यू देख लो, उसके नोट्स को एक बार पलट लो, उसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता।
यस सर।
और आप ये बताइए कि जब इंटर्नशिप करनी है अभी,
हाँ, इंटर्नशिप तो करनी है।
तो इंटर्नशिप के साथ साथ मैं चाहूँगा जो आपने अपने सेकंड ईयर थर्ड ईयर में किया था सेम अभी करना है कि इंटर्नशिप के साथ साथ आपको पढ़ना है। तो जब पेपर दिया था उसके बाद से कॉपी छुई कि नहीं छुई की पूरी?
अभी तो मैंने पेपर देने के बाद अभी हकीकत पूछो तो मैंने अभी एक भी एक दिन भी नहीं देखा नहीं देखा।
एक दिन भी कॉपी नहीं करी। तो क्या किया इस बीच के में, क्या किया आपने?
इस बीच में मैंने काफ़ी दोस्तों से मिला उला और घूमा फिरा भी, और जब रिज़ल्ट आया तो मैं दो तीन दिन से जो मुझे पहले नींद नहीं आ रहे थे कि पता नहीं किस तरह के रिजल्ट होंगे, अब तो आ रही है क्योंकि काफ़ी प्रेशर रिलीज हो गया ना सर।
अभी अभी नींद अच्छे से आ रही है? तो अब जैसे क्या होता है कई सारा टाइम वेस्ट होता है अभी, जैसे जब सर्टिफिकेट की डेट आएगी तब भी इसमें कुछ टाइम वेस्ट होगा, फिर सर्टिफिकेट लेने जाओगे, फिर इंटर्नशिप मिलेगी, थोड़े टाइम उसमें भी लग जाएगा क्योंकि कई सारे बच्चे पास हुए। तो इस सब टाइम को आपको यूटिलाइज़ करना है क्योंकि जब देखो इतना अच्छा स्कोर है तो आप इस टाइम को अगर यूटिलाइज़ करोगे तो इंटर्नशिप ख़त्म होने के साथ साथ आपका पीजी भी क्लियर हो जाएगा।
हाँ ये ये
तो इसीलिए अब देखो बाद में एक दो साल ड्रॉप करके तैयारी करने की जगह मेरी आपको सलाह रहेगी कि इसके साथ साथ पीजी प्रिपरेशन अभी से स्टार्ट कर दो।
ये सर।
अब ये बताओ कि जब जो बच्चे किर्गिस्तान, रशिया, चाइना में रहते हैं, फिर वो इंडिया आते हैं, तो उनको एक प्रॉब्लम होती है अडेप्ट करने में, तो वो अडेप्ट कैसे किया आपने?
वो सर वहाँ पर तो सर क्योंकि यहाँ हमारी कंट्री जो है ना वार्म है, वहाँ पर वो विंटर है, तो तो वहाँ पर मेरे हिसाब से सर जब काफ़ी ठंड होती है तो पहले साल तो प्रॉब्लम होती है सबको, लेकिन धीरे धीरे आदमी अडेप्ट कर ही लेता है सर।
तो देखो धीरे धीरे अडेप्ट हो जाते हो, बस ये है कि adaptation is a part of life, वो आपको करना पड़ेगा। और अपने बारे में बताइए, घर में आपके कौन कौन है?
सर मेरे घर में सर मेरे फोर चार थ्री सिस्टर हैं और फोर भाई मेरे हैं, मैं बीच का हूँ।
कोई डॉक्टर है घर में? नहीं है।
नहीं नहीं, पहला मैं अपने ख़ानदान के पहले डॉक्टर हूँ मैं ख़ानदान के सर।
तो आप पूरे घर के खानदान के पहले डॉक्टर हो। तो भाई बड़े बहन बड़े?
दो भाई मुझसे बड़े हैं, एक बहन बड़ी है और दो छोटी सिस्टर हैं और एक छोटा भाई भी है।
तो अभी सब बहुत खुश होंगे।
हाँ अभी काफ़ी खुश हैं क्योंकि मम्मी को मैंने अपने रिजल्ट बताया तो वो तो रोने लगी <laughs> क्योंकि इतने साल के इंतज़ार था कब ये खुशखबरी मिलेगी।
तो तो आप जब जैसे किर्गिस्तान में थे तो हर साल वापस आते थे, छुट्टियों में नहीं आते थे?
मैं शुरू के तीन फर्स्ट सेकंड थर्ड तक मैंने हर साल आया, क्योंकि कोविड हो गया तो एक साल इधर ही मैं रह गया।
हम्म।
जब मैं फोर्थ ईयर में जब वापस गया वहाँ पर तो मैं फिफ्थ सिक्स में नहीं आया, वहीं रह गया, दो साल मैं कंटिन्यू वहाँ रहा।
तो देखो काफ़ी स्ट्रगल किया है इन्होंने, बिकॉज़ अपनी देखो इनकी जर्नी 2011 से शुरू हुई थी और 2024 में जाके वो जर्नी अभी भी मैं कहूँगा कंप्लीट नहीं हुई है, वो कंप्लीट होगी पीजी करने के बाद।
Yes sir.
तो एक एंडलेस जर्नी चले जा रही है। तो अब ऐसे में कुछ बच्चे निराश हो जाते हैं, हताश हो जाते हैं कि एक अटेम्प्ट में नहीं हुआ, फिर उम्मीद छोड़ देते हैं। तो देखो ऐसा कुछ नहीं होता है, कभी ना कभी सबका पेपर तो निकलेगा, आज नहीं तो कल निकलेगा। बस अपने आप पेस को कंटिन्यू रखो, जैसे पढ़ रहे हो वैसा पढ़ते रहो, एक दिन सबका निकलेगा पेपर। अब पॉइंट पेपर निकालना नहीं है, पॉइंट है कि आप आगे जाके आपको मरीज ठीक करने हैं। जब मरीज आपसे ठीक होगा तो आपको दुआ देगा और वो दुआ आपके काम आएगी। तो ये है हमारे साथ आज इनके चेहरे पर देखो जो खुशी दिख रही है, कुछ दिन पहले तक उदासी थी, मायूसी थी, आज वो प्रेशर नहीं है, अब नींद अच्छे से आ रही है। तो एग्ज़ाम को एकदम डर नहीं बनाना, बिल्कुल इसको आपको सोचना है कि नॉर्मल एक सी बॉट का जो पैटर्न है वो इसलिए दिया गया कि आपके दिमाग से वो डर निकल जाए।
हाँ सर, मैं तो यही बोलूँगा अगर कोई बच्चे आ रहे हैं दिल्ली अगर है, खासकर दिल्ली है, तो आप ज़रूर सी बोर्ड को सब्सक्रिप्शन लें, काफ़ी हद तक हेल्पफुल है क्योंकि मैंने जब मैं लिया था तो मुझे मैं जानता हूँ ना सी बोर्ड से क्या मुझे फ़ायदा मिला, तो आप लोग भी आए सी बोर्ड ज़रूर सब्सक्रिप्शन करें सर।
तो देखो सी बोर्ड के कुछ बेनिफिट हैं कि आपको पूरा प्रेशर आपका निकाल दे रहे हैं, रियल एग्ज़ाम का पूरा आपको फियर पूरा ख़त्म हो जा रहा है। तो इसीलिए थोड़ा सा मॉक टेस्ट सी बोर्ड आपको देने चाहिए, जिससे आपको आइडिया लगेगा कि आप कहाँ स्टैंड कर रहे हो। कुछ बच्चे नर्वस हो जाते हैं कि आपके भी कुछ दोस्त होंगे कि जब मुझे भी मैसेज करते हैं कि सर पेपर थोड़ा डिफ़िकल्ट था सी बॉट का या फिर क्वेश्चन सॉल्व नहीं हुए तो नंबर कम आ गए, तो उससे डरना नहीं है। अगर देखो एग्ज़ाम, रियल एग्ज़ाम का पेपर थोड़ा इजी होता है, लेकिन उसमें प्रेशर ज़्यादा होता है। सी बॉट का पेपर हो सकता है आपको थोड़ा सा डिफ़िकल्ट लगे, लेकिन वो आपके प्रेशर को धीरे धीरे करके आपको डीसेंसिटाइज डिसेंसिटाइज कर देगा। तो इसीलिए आपको सी बॉट देने चाहिए जिससे आपका एग्ज़ाम का स्कोर अच्छा हो। और मेरे हिसाब से हमारे जितने भी स्टूडेंट थे जिन्होंने भी सी बॉट लिया था, जो मैक्सिमम कंट्री में 200 प्लस लेकर आए हैं वो सी बॉट के सब्सक्राइबर थे। तो इश्तियाक, मैं आपको बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहूँगा कि आपने एक बहुत अच्छा अचीवमेंट किया है। ये तुम्हारे फैमिली के लिए, तुम्हारे खुद के लिए एक बहुत गर्व की बात है। तो इस गर्व को बस बरकरार रखो और सेम पेस के साथ, सेम फोकस के साथ मैं चाहूँगा कि आगे जाके मुझे भी मेडिसिन में कोई रिप्लेस करे, तो मेडिसिन की ब्रांच लो और, और मेडिसिन पढ़ाओ, मेडिसिन से मरीजों को ठीक करो।
Yes sir.
सो ये आपका लक्ष्य होना चाहिए।
Yes sir.
So with this we'll conclude uh, our uh, interview with our Dr. Ishteyaque Alam. Thank you so much. Bye bye.